नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है तेरह जनवरी, दिन शनिवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। CM Nitish ने मीडिया कर्मियों के लिए किया बड़ा ऐलान। बिहार में एक साथ 500 से अधिक teachers की जाएगी नौकरी। बिहार में चलेगी बर्फीली पछुआ हवा। आज होगी इंडिया गठबंधन की अहम बैठक। शिवम दुबे ने एमएस धोनी को दिया अपनी शानदार बल्लेबाजी का श्रेय। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। ECIL में Junior Technician के 1100 पदों पर निकली भर्ती। Electronic corporation of India limited की ओर से Junior Technician के 1100 पदों के लिए भर्ती निकाली गई है। ऐसे में वो लोग जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वो ऑफिशियल वेबसाइट E S I L dot C O dot in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि इसके लिए आवेदन करने की अंतिम तारीख 16 जनवरी 2024 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो उम्मीदवार electronics mechanic, electrician, fitter trade में आईटीआई उत्तीर्ण किया हो। इसके साथ ही अभ्यर्थी ने एक वर्ष अप्रेंटिसशिप के साथ अभ्यर्थी के पास पोस्ट क्वालिफिकेशन के बाद एक वर्ष का अनुभव होना चाहिए। वहीं इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए एक बार जारी किए गए नोटिफिकेशन को जरूर देख लें। आज CM Nitish शिक्षकों को बांटेंगे नियुक्ति पत्र। आज यानी कि 13 जनवरी को बिहार की राजधानी patna के गांधी मैदान में दोपहर 12 बजे से बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा दूसरे चरण की शिक्षक नियुक्ति परीक्षा में सफल हुए अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र बांटा जाने वाला है। ऐसे में इसको लेकर गांधी मैदान में पूरी तैयारी कर ली गई है और सुरक्षा के भी खास इंतजाम किए गए हैं। बता दें कि गांधी मैदान में मुख्य मंच के पास लगभग दस हजार स्क्वायर फुट में हैंगर तैयार किया गया है। वहीं शिक्षकों के बैठने के लिए तीस हजार कुर्सियां भी लगाई गई हैं। पानी पीने के लिए वाटर एटीएम, टैंकर व जार की व्यवस्था की गई है। 200 अस्थायी टॉयलेट व यूरिनल बनाए गए हैं। सुरक्षा के लिए 80 मजिस्ट्रेट व पुलिस पदाधिकारी के साथ 800 से अधिक पुलिस बल की भी प्रतिनियुक्ति की गई है। सुविधा के लिए गांधी मैदान में विभिन्न प्रवेश द्वारों के निकट हेल्प डेस्क की व्यवस्था की गई है। कार्यक्रम के दौरान फोन बंद या साइलेंट मोड में रखा जाएगा। फोटो या वीडियो बनाने पर पाबंदी होगी। शिक्षक अपने साथ कोई भी सामग्री जैसे बैग, बॉटल इत्यादि लेकर गांधी मैदान में प्रवेश नहीं करेंगे। गांधी मैदान में इंक्लोजर बनाया गया है ताकि संबंधित टीचर चिन्हित स्थान पर ही बैठे नवनियुक्त शिक्षक औपबंधिक नियुक्ति पत्र एवं आधार कार्ड के साथ उपस्थित रहेंगे। Bihari Birthday Special में आज हम बात करेंगे Shyamanand Jalan के बारे में। Shyamanand Jalan का जन्म आज ही के दिन 1934 में हुआ था। यह कोलकाता स्थित भारतीय थिएटर निर्देशक और अभिनेता थे। उन्हें 1960 से 1980 के दशक तक आधुनिक भारतीय रंगमंच और विशेषकर कोलकाता में हिंदी रंगमंच के पुनर्जागरण का श्रेय दिया जाता है। वह आधुनिकतावादी मोहन राकेश का प्रदर्शन करने वाले पहले व्यक्ति थे जिन्होंने 1960 में आषाढ़ का एक दिन से शुरुआत की थी। 2005 में उन्होंने अपनी पहली और एकमात्र फिल्म ईश्वर माइम कंपनी का निर्देशन किया, जो विजय तेंदुलकर द्वारा दिव्येंदु पालित की कहानी मुख अभिनय का रूपांतरित था। स्टेज नाटकों में एक अभिनेता के रूप में वह रोलैंड जोफे की उन्नीस सौ बानवे की फिल्म सिटी ऑफ जॉय में डॉन के रूप में दिखाई दिए। उन्होंने मृणाल सेन की टेलीविजन श्रृंखला तस्वीर अपनी अपनी और बाद में श्याम बेनेगल की आरोहण, एम एस सथ्यू की कहां कहां से गुजर गया और उत्पलेंदु चक्रवर्ती की चोख में अभिनय किया। उन्होंने 1955 में थिएटर ग्रुप अनामिका, उन्नीस सौ सड़सठ में इम्प्रेसारियो संगठन अनामिका कला संगम की सह स्थापना की और बाद में उन्नीस सौ बहत्तर में उन्होंने अनामिका को छोड़कर अपना खुद का पदातिक थिएटर ग्रुप बनाया, जिसके वे जीवन भर निदेशक बने रहे। पदातिक डांस सेंटर उन्नीस सौ नवासी में कोलकाता में शास्त्रीय और समकालीन नृत्य के लिए एक स्कूल शुरू किया गया था। उन्हें निर्देशन के लिए उन्नीस सौ बहत्तर का संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार मिला, जो संगीत नाटक अकादमी भारत को राष्ट्रीय संगीत नृत्य और नाटक अकादमी द्वारा प्रदान किया गया और बाद में अकादमी के उपाध्यक्ष बने रहे। बिहार एसटीईटी का Dummy Admit card जारी। अगर आप भी उन लोगों में से हैं जो एसटीईटी परीक्षा में शामिल होने वाले हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड यानी कि बीएसईबी की तरफ से बीते दिन एसटीईटी परीक्षा के लिए Dummy Admit card जारी कर दिया गया है। ऐसे में Bihar special school teacher eligibility test में भाग लेने वाले अभ्यर्थी आधिकारिक वेबसाइट B S E B S T E T dot com से अपना हॉल टिकट डाउनलोड कर सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस परीक्षा का आयोजन मार्च महीने में किया जाएगा। वहीं इसके लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरुआत 14 दिसंबर 2023 से हुई थी, जो कि 7 जनवरी 2024 तक चली थी। वहीं इन सब के अलावा अगर किसी उम्मीदवार के द्वारा अपने Dummy Admit card पर संशोधन करना चाहता है तो इसके लिए उन्हें शुल्क जमा करना होगा, जिसके तहत एक पेपर के लिए दो सौ रुपए और दोनों पेपर के लिए तीन सौ रुपए देने होंगे। patna के सभी सरकारी और निजी स्कूल इतने दिनों तक बंद। बिहार में बढ़ती ठंड और बच्चों के स्वास्थ्य को देखते हुए बिहार की राजधानी patna के सभी सरकारी और निजी स्कूलों को बंद कर दिया गया है। बता दें कि patna डीएम चंद्रशेखर सिंह के द्वारा आदेश जारी करते हुए कहा गया है कि जिले में ठंड का मौसम और कम तापमान विशेष रूप से सुबह और शाम के समय में जारी है, जिसके कारण बच्चों के स्वास्थ्य और जीवन पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ने की संभावना है। ऐसे में दंड प्रक्रिया संहिता 1973 की धारा 144 के तहत patna जिला के सभी निजी और सरकारी स्कूलों, प्री स्कूल एवं आंगनबाड़ी केंद्रों सहित में वर्ग आठ तक शैक्षणिक गतिविधियों को दिनांक 16 जनवरी 2024 तक प्रतिबंध लगाया जाता है। वहीं वर्ग 9 से ऊपर की कक्षाएं पहले के आदेश के तहत सुबह 9 बजे से दोपहर साढ़े तीन बजे तक चलेंगी। मालूम हो कि इससे पहले बढ़ती ठंड को देखते हुए जिला प्रशासन के द्वारा स्कूलों के संचालन के समय में बदलाव किया गया था, जो कि नाकामयाब रहा, जिसको देखते हुए अब स्कूलों को 16 जनवरी तक बंद करने का निर्देश दे दिया गया है।
CM Nitish ने मीडिया कर्मियों के लिए किया बड़ा ऐलान। बीते दिन बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार लोहिया चक्रपथ का निरीक्षण करने पहुंचे, जहां उन्होंने पत्रकारों को लेकर एक बड़ा ऐलान किया। उन्होंने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि अब राजधानी patna में कार्यरत मीडिया कर्मियों को रहने के लिए अधिक तकलीफ नहीं उठानी पड़ेगी, बल्कि अब इनके लिए राज्य सरकार के द्वारा सुविधा उपलब्ध करवाई जाएगी। उन्होंने कहा कि आज बिहार में विकास हो रहा है, यह देखकर काफी अच्छा लग रहा। यहाँ कई पुराने मकान है, इसको तोड़कर नए मकान बनाए जाएंगे और यदि मीडिया कर्मी चाहे तो उन्हें भी इन आवास में रहने का जगह प्रदान किया जाएगा। आप लोग यदि चाहिएगा तो मकान आप लोग को भी दे देंगे हम लोग, आप लोग चिंता मत करिए। हालांकि अभी इसमें तीन साल का समय लगेगा, इसमें कोई समस्या नहीं है। कितना अच्छा होगा, सब कोई एक साथ रहेगा और सुंदर तरीके से रहेगा। ये सब विकास देखकर हर किसी को बढ़िया लगेगा। धोखाधड़ी से बचने के लिए इस नंबर को गलती से भी ना करें डायल। कई बार हमें अनजान नंबर से कॉल आता है, ऐसे कॉल को लेकर जो हमें गलत इरादे से किए जाते हैं, उसको लेकर भारत सरकार के दूरसंचार विभाग के द्वारा एक एडवाइजरी जारी की गई है, जिसके तहत कहा गया है कि आप सभी ऐसे नंबरों से सावधान रहें जिनमें आपको स्टार चार सौ एक हैशटैग डायल करने के बाद किसी अनजान नंबर को फोन करने के लिए कहा जाता है, क्योंकि अगर आप ऐसा करते हैं तो स्कैमर्स को संबंधित यूजर्स के इनकमिंग कॉल एक्सेस करने की अनुमति मिल जाती है, जिसके बाद आपको धोखाधड़ी का भी सामना करना पड़ सकता है। मालूम हो कि अगर आप इस नंबर पर डायल करते हैं और फिर किसी अनजान नंबर पर कॉल करते हैं तो इसके बाद आपके मोबाइल पर जिस किसी का भी फोन आएगा वो स्कैमर्स के पास फॉरवर्ड हो जाएगा, जिसके कि आपके साथ धोखाधड़ी किया जा सकता है। नए आरक्षण बिल पर इस दिन Patna High Court करेगी सुनवाई। बीते दिन Patna High Court के न्यायाधीश के विनोद चंद्रन के द्वारा बिहार के नए आरक्षण बिल मामले पर सुनवाई की गई और सुनवाई के लिए अगली तारीख निर्धारित कर दी गई है। ऐसे में अब इस नए आरक्षण बिल पर अगले महीने यानी कि दो फरवरी को सुनवाई की जाएगी। बता दें कि इस बारे में याचिकाकर्ता के अधिवक्ता दीनू कुमार के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार सुनवाई के दौरान एक एमएलए और एक एमएलसी की तरफ से वरीय अधिवक्ता वाईबी गिरी के द्वारा इन दोनों को पार्टी बनाने की बात कोर्ट के समक्ष रखा गया, जिस पर कोर्ट के द्वारा कहा गया कि अगली सुनवाई को यह तय की जाएगी कि इन दोनों को पार्टी बनाया जाए या नहीं। मालूम हो कि इस मामले पर पहली सुनवाई नौ नवंबर को हुई थी। पंकज त्रिपाठी ने छोड़ा इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के नेशनल आइकन का पद। बिहार के लाल और बॉलीवुड के जाने माने अभिनेताओं में से एक पंकज त्रिपाठी के द्वारा अपनी स्वेच्छा से इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के नेशनल आइकन के पद को छोड़ दिया गया है। उन्होंने इस बारे में चुनाव आयोग को जानकारी दे दी है। वहीं इसको लेकर चुनाव आयोग के द्वारा एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर जानकारी दी गई है। बता दें कि चुनाव आयोग के द्वारा ट्वीट कर लिखा गया है कि आगामी फिल्म में एक राजनीतिक नेता के रूप में अपनी भूमिका को स्वीकार करते हुए अभिनेता पंकज त्रिपाठी ने एमओयू की शर्तों के अनुसार स्वेच्छा से ईसीआई नेशनल आइकन के रूप में पद छोड़ दिया है। ईसीआई अक्टूबर दो हज़ार बाईस से मतदाता जागरूकता और एसबीईईपी में उनके प्रभावशाली योगदान के लिए आभार व्यक्त करता है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इन दिनों पंकज त्रिपाठी अपनी आने वाली फिल्म मैं अटल हूं के प्रमोशन में लगे हुए हैं, जो कि उन्नीस जनवरी दो हज़ार चौबीस को रिलीज होने वाली है।
बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे जैन मंदिर लछुआर के बारे में। लछुआर जैन मंदिर एक जैन मंदिर है जो बिहार के जमुई के पास लछुआर गांव में स्थित है। लछुआर बिहार के सबसे महत्वपूर्ण जैन तीर्थस्थलों में से एक है। यह मंदिर बिहार के जैन सर्किट का हिस्सा है और एक लोकप्रिय जैन तीर्थस्थल है। इस मंदिर में अस्थायी रूप से मंदिर से 2600 साल पुरानी महावीर की मूर्ति भी रखी गई है। काले पत्थर की यह मूर्ति लगभग 250 किलोग्राम वजन की है। मंदिर में सभी आधुनिक सुविधाओं और भोजनालय से सुसज्जित एक धर्मशाला भी है। श्वेतांबर परंपरा के अनुसार लछुआर क्षत्रिय कुंड का एक द्वार है जिसे महावीर का जन्म स्थान माना जाता है। उनके जन्म स्थान की स्मृति में अठारह में राजा धनपत सिंह बहादुर द्वारा एक विशाल मंदिर और एक धर्मशाला का निर्माण कराया गया था। यह जैन तीर्थयात्रियों के लिए निर्मित पैंसठ कमरों का एक बड़ा और पुराना विश्राम गृह है। धर्मशाला के अंदर भगवान महावीर का मंदिर है। इस मंदिर के आसपास का शांत वातावरण आने वाले पर्यटकों को काफी सहज महसूस कराता है। बिहार में एक साथ 500 से अधिक teachers की जाएगी नौकरी। बिहार शिक्षा विभाग के द्वारा राज्य के 500 से अधिक शिक्षकों पर कार्रवाई की जा सकती है। बता दें कि ये सभी शिक्षक वही शिक्षक हैं जो पिछले कई महीनों से स्कूल नहीं आ रहे हैं। दरअसल बिहार के शिक्षा विभाग के मॉनिटरिंग सेल के द्वारा जारी की गई रिपोर्ट से यह जानकारी निकलकर सामने आई है कि राज्य के विभिन्न स्कूलों में तैनात पाँच सौ छिहत्तर शिक्षक ऐसे हैं जो कई महीनों से गायब हैं। वे बच्चों को पढ़ाने के लिए स्कूल नहीं आ रहे हैं, जिस वजह से बच्चों की पढ़ाई पर भी असर देखने को मिल रही है। उनका पठन पाठन कार्य बाधित हो रहा है। इसके साथ ही विभाग को वित्तीय नुकसान भी उठाना पड़ रहा है। ऐसे में अब सरकार की ओर से इस मामले को सख्ती से लेते हुए इन शिक्षकों के खिलाफ निलंबन की कार्रवाई करते हुए इनके सैलरी को रोकने के लिए भी कदम उठाया जा रहा है। मेंटल हेल्थ केयर एक्ट कानून पर टली सुनवाई। Patna High Court में चीफ जस्टिस केवी चंद्रन की खंडपीठ के द्वारा बिहार में मानसिक स्वास्थ्य और चिकित्सा सुविधाओं से संबंधित मामले पर अब दो हफ्ते बाद सुनवाई की जाएगी। मालूम हो कि इस मामले को लेकर की गई पिछली सुनवाई में कोर्ट के द्वारा राज्य में मेंटल हेल्थ रिव्यू बोर्ड के गठन को लेकर रजिस्ट्रार जनरल को आदेश दिया गया था और इसकी प्रगति रिपोर्ट अगली सुनवाई में देने को कही गई थी। वहीं पिछली सुनवाई में राज्य सरकार के द्वारा कोर्ट को बताया गया था कि नई नियमावली तैयार कर ली गई है, जिसके बाद कोर्ट की ओर से राज्य सरकार को हलफनामा दायर करने का आदेश दिया गया था। याचिकाकर्ता के द्वारा कोर्ट को बताया गया था कि कोर्ट की ओर से राज्य सरकार को जो भी आदेश दिए गए हैं उन पर सरकार के द्वारा अधूरा कार्य किया गया है। नेशनल मेंटल हेल्थ के तहत राज्य के अड़तीस जिलों में प्रोग्राम चल रहे हैं, लेकिन वहां स्टाफ की कमी है। बिहार की आबादी की तुलना में राज्य में मानसिक स्वास्थ्य के लिए बुनियादी सुविधाएं नहीं के बराबर है। बेगूसराय में इस दिन लग रहा रोजगार मेला। अगर आप रोजगार की तलाश में हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बिहार के बेगूसराय में 16 जनवरी को रोजगार मेला लगने वाला है, जिसमें एसबीआई लाइफ इंश्योरेंस कंपनी के द्वारा 19 सीटों पर युवाओं को रोजगार उपलब्ध करवाया जाएगा। बता दें कि इस रोजगार मेला का आयोजन सुबह 10 बजे से होगा, जो कि शाम 4 बजे तक चलने वाला है। वहीं इस रोजगार मेला में 18 वर्ष से अधिक उम्र के अभ्यर्थी भाग ले सकते हैं। हालांकि इच्छुक अभ्यर्थी का एनसीएस पोर्टल पर निबंधन होना अनिवार्य है। इस बारे में बेगूसराय नियोजन पदाधिकारी राणा अमितेश के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि रोजगार मेला बेगूसराय नियोजन कार्यालय में आयोजित किए जाने वाला है, जिसमें ग्रेजुएशन पास किए अभ्यर्थी भाग ले सकते हैं। इच्छुक अभ्यर्थी नियोजक से जॉब के विषय में जानकारी प्राप्त कर अपना आवेदन और बायोडाटा जमा कर सकते हैं। BPSC उनहत्तरवीं मुख्य परीक्षा का कार्यक्रम जारी। बिहार लोक सेवा आयोग की ओर से उनहत्तरवीं मुख्य परीक्षा को लेकर कार्यक्रम जारी कर दिया गया है, जिसके तहत BPSC एकीकृत उनहत्तरवीं संयुक्त मुख्य लिखित परीक्षा का आयोजन 20 जनवरी से 21 जनवरी 2024 तक patna मुख्यालय स्थित परीक्षा केंद्रों में आयोजित होने वाले ऐच्छिक विषय बाल विकास परियोजना पदाधिकारी, वित्तीय प्रशासनिक पदाधिकारी तथा पुलिस अधीक्षक के एक ऐच्छिक विषय का परीक्षा कार्यक्रम भी बताया गया है, जिसके अनुसार 20 जनवरी को सुबह साढ़े नौ बजे से साढ़े ग्यारह बजे तक ऐच्छिक विषय की परीक्षा आयोजित की जाएगी। तो वहीं दोपहर दो बजे से शाम पांच बजे तक बाल विकास परियोजना पदाधिकारी संबंधित एक विषय 21 जनवरी को सुबह साढ़े नौ बजे से दोपहर साढ़े बारह बजे तक वित्तीय प्रशासनिक पदाधिकारी संबंधित एक विषय और दोपहर दो बजे से शाम पांच बजे तक पुलिस उपाधीक्षक से संबंधित एक विषय की परीक्षा आयोजित होगी। बिहार में चलेगी बर्फीली पछुआ हवा। बिहार के मौसम में बदलाव का सिलसिला लगातार जारी है। शीतलहर के दौरान बर्फीली ठंडी पछुआ एवं उत्तर पछुआ हवा चलेगी। साथ ही तापमान में भी भारी गिरावट होने की संभावना है। बिहार में अगले तीन दिनों के दौरान बर्फीली ठंडी पछुआ एवं उत्तर पछुआ हवा चलने का अनुमान जताया गया है, जिसके प्रभाव से अधिकतम तापमान में चार से छह डिग्री सेल्सियस की गिरावट होने और न्यूनतम तापमान के दस डिग्री सेल्सियस से कम रहने की संभावना है। पछुआ हवा के चलते बीस जनवरी तक खतरनाक शीतलहर का सामना करना पड़ सकता है। आईएमडी बिहार के द्वारा जारी किए गए पूर्वानुमान के अनुसार आज यानी कि तेरह जनवरी को राज्य के उत्तर, दक्षिण, पश्चिम और दक्षिण मध्य भागों के एक या दो स्थानों में घना कुहासा छाए रहने की संभावना जताई गई है। वहीं उत्तर बिहार के एक या दो स्थानों पर शीत दिवस होने की संभावना है और राज्य के दक्षिण बिहार के एक या दो स्थानों पर शीतलहर की स्थिति बनने की संभावना जताई गई है। बता दें कि इन क्षेत्रों को लेकर आईएमडी बिहार की ओर से येलो अलर्ट जारी किया गया है। होमगार्ड अभ्यर्थियों ने आरजेडी दफ्तर को घेरा। बीते दिन सैकड़ों की संख्या में होमगार्ड अभ्यर्थियों के द्वारा अपनी नियुक्ति को लेकर आरजेडी दफ्तर का घेराव किया गया, लेकिन इस दौरान उनकी मुलाकात उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव से नहीं हुई। बता दें कि अभ्यर्थियों का कहना है कि वैकेंसी के निकले 12 साल बीत गए, लेकिन सफल अभ्यर्थियों को अभी तक नियुक्ति पत्र नहीं मिला है। उन्होंने कहा कि जेडीयू और आरजेडी को सिर्फ शिक्षक वोट नहीं देते, बल्कि अन्य लोग भी वोट देते हैं, लेकिन उन्हें सिर्फ शिक्षकों की नियुक्ति की ही चिंता है। वर्ष 2011 में वैकेंसी निकाली गई थी। करीब 10 साल बाद वर्ष 2022 में इसकी परीक्षा आयोजित की गई। रिजल्ट भी निकाला गया, लेकिन अब तक नियुक्ति पत्र नहीं दी गई है। बार बार मांग करने के बावजूद भी सरकार की ओर से हमारी मांगों को नहीं सुना जा रहा है, इसलिए अब हम अपनी गुहार लेकर उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव से मिलने पहुंचे हैं। पिकअप के तहखाने से शराब की बड़ी खेप बरामद। बिहार में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, इससे तो हम सभी वाकिफ है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन इससे जुड़े मामले सामने आते रहते हैं। हालांकि इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की ओर से कई कोशिशें की जाती है। इसी कोशिश के तहत पुलिस को एक बड़ी सफलता मिली है। बता दें कि ताजा मामला बिहार के बक्सर के थाना क्षेत्र अंतर्गत मठिया मोड़ के समीप का है, जहां नगर थाना पुलिस और डीआईओ टीम द्वारा संयुक्त रूप से गुप्त सूचना के आधार पर वाहन जांच करने के दौरान चौसा की तरफ से आ रही दो पिकअप के तहखाने से 80 कार्टून में लगभग 650 लीटर शराब बरामद किया गया है, जिसकी डिलीवरी डुमराव में की जाने वाली थी। इसके साथ ही इस दौरान तीन तस्कर की भी गिरफ्तारी की गई है, जिसकी पहचान प्रदीप कुमार, रिंकू यादव और कन्हैया पाठक के रूप में की गई है। बता दें कि बरामद की गई शराब की कीमत 12 से 15 लाख रुपए की आंकी जा रही है। फिलहाल इस मामले को लेकर पुलिस के द्वारा आगे की कार्रवाई जारी है। रणजी ट्रॉफी मैच देखने मोइनुल हक स्टेडियम पहुंचे तेजस्वी। बिहार की राजधानी patna के मोइनुल हक स्टेडियम में रणजी ट्रॉफी एलिट ग्रुप का दूसरा मैच बिहार और छत्तीसगढ़ की टीम के बीच खेला जा रहा है, जिसके पहले दिन के मैच में बिहार की टीम अड़तीस दशमलव चार ओवर में 108 रन बनाकर ऑल आउट हो गई। बिहार की टीम की ओर से सबसे ज्यादा उनचास रन विपिन सौरभ के द्वारा बनाए गए, वहीं सकीबुल गनी के द्वारा 30 रन बनाए गए, जिसके बाद बल्लेबाजी के लिए मैदान पर उतरी छत्तीसगढ़ की टीम के द्वारा एक विकेट के नुकसान पर 90 रन बना लिए गए हैं। मालूम हो कि बीते दिन यह मैच देखने के लिए बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव भी मोइनुल हक स्टेडियम पहुंचे, जहां उन्होंने इस स्टेडियम का निरीक्षण भी किया। वहीं इस दौरान उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के साथ राज्य खेल प्राधिकरण के महानिदेशक रविंद्रन शंकरन भी मौजूद रहे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि एलिट ग्रुप में खेल रहे बिहार टीम अपने ग्रुप में सबसे निचले पायदान पर है। आज होगी इंडिया गठबंधन की अहम बैठक। आज यानी कि 13 जनवरी को सुबह साढ़े ग्यारह बजे से 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव को देखते हुए बीजेपी के खिलाफ एकजुट हुए 26 से अधिक विपक्षी पार्टियों की इंडिया गठबंधन की बैठक होने वाली है, जिसमें इंडिया गठबंधन के शीर्ष नेता ऑनलाइन से जुड़ेंगे। मालूम हो कि आज होने वाले इस बैठक को काफी अहम माना जा रहा है, क्योंकि हो सकता है कि आज की बैठक में सीट शेयरिंग को लेकर कोई चर्चा हो। मालूम हो कि अब तक इंडिया गठबंधन के चार बैठक हो चुकी है, जिसमें से सबसे पहली बैठक बिहार की राजधानी patna में तेईस जून दो हज़ार तेईस को हुई थी, जिसके बाद इंडिया गठबंधन की दूसरी बैठक अठारह और उन्नीस जुलाई दो हज़ार तेईस को बेंगलुरु में आयोजित की गई थी। वहीं तीसरी बैठक इकतीस और एक सितंबर दो हज़ार तेईस को मुंबई में आयोजित की गई थी और इंडिया गठबंधन की चौथी बैठक दिसंबर दो हज़ार तेईस में दिल्ली में आयोजित की गई थी। ऐसे में आज होने वाली यह बैठक इंडिया गठबंधन की वर्ष दो हज़ार चौबीस में होने वाली पहली बैठक है, जो कई मायनों में अहम माना जा रहा है। पीएम मोदी ने अटल सेतु का किया उद्घाटन, जानिए इस सेतु की खासियत। बीते दिन देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा भारत की सबसे लंबी पुल और भारत की सबसे लंबी समुद्री पुल अटल सेतु का उद्घाटन किया गया, जिसकी आधारशिला वर्ष 2016 में रखी गई थी। मालूम हो कि यह पुल लगभग इक्कीस दशमलव आठ किलोमीटर लंबा छह लेन वाला पुल है, जिसकी लंबाई समुद्र के ऊपर लगभग 16.5 किलोमीटर और जमीन पर लगभग 5.5 किलोमीटर है। इस पुल के निर्माण होने से मुंबई अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे और नवी मुंबई अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के बीच सीधा संपर्क मिलेगा और साथ ही मुंबई से पुणे, गोवा और दक्षिण भारत की यात्रा करने में भी समय को बचाएगा। वहीं इसके अलावा मुंबई बंदरगाह और जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह के बीच कनेक्टिविटी में भी सुधार आएगी। इस पुल को अटल बिहारी वाजपेयी सेवरी न्हावा शेवा अटल सेतु नाम दिया गया है। इस पुल से एक यात्री कार से एक तरफ का टोल दो सौ पचास रुपए लिया जाएगा, तो वहीं वापसी यात्रा के साथ साथ दैनिक और लगातार यात्रियों के लिए अलग शुल्क निर्धारित किए गए हैं।
शिवम दुबे ने एम एस धोनी को दिया अपनी शानदार बल्लेबाजी का श्रेय। बीते बृहस्पतिवार को भारत और अफगानिस्तान के बीच हुए टी ट्वेंटी के पहले मैच में शिवम दुबे को प्लेयर ऑफ द मैच चुना गया। वहीं इसके बाद उन्होंने जियो सिनेमा से बात करते हुए अपनी शानदार बल्लेबाजी का श्रेय महेंद्र सिंह धोनी को दिया। उन्होंने कहा कि जब मैं बल्लेबाजी करने आया तो मैंने मैच को खत्म करने के बारे में एम एस धोनी से जो सीखा उसे लागू करना चाहता था। मैं माही भाई से बात करता रहता हूं, वह मुझे बताते हैं कि विभिन्न परिस्थितियों से कैसे निपटना है। उन्होंने मुझे दो तीन टिप्स दिए और मेरी बल्लेबाजी की रेटिंग की, इसलिए मुझे लगता है कि अगर वह मेरी बल्लेबाजी को रेटिंग देते हैं तो मैं अच्छा खेलता रहूंगा, इससे मेरा आत्मविश्वास बढ़ जाएगा। दोनों मुझे ऊपरी क्रम के बल्लेबाजी करने की अनुमति देते हैं। अभी बहुत काम करना है और मुझे पता है कि वे मेरे समर्थन करेंगे और चाहते हैं कि मैं अच्छा प्रदर्शन करूं, इसलिए इससे मुझे बहुत अधिक सकारात्मक महसूस होता है। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर ने 1709 में अपने तीसरे भाई काम बख्श को हैदराबाद में हराया। उदयपुर के राणा ने 1818 में मेवाड़ प्रांत की रक्षा के लिए ब्रिटिश सेना के एक साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए। अंग्रेजों और सिखों के बीच अठारह सौ उनचास में चिलियनवाला में दूसरा युद्ध हुआ। असम में युवाओं ने अठारह सौ नवासी में अपनी साहित्यिक पत्रिका जोनाकी का प्रकाशन शुरू किया। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने हिंदू मुस्लिम एकता बनाए रखने के लिए 1948 में आमरण अनशन शुरू किया। भारत के पूर्वी राज्य पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता में उन्नीस सौ चौसठ में हिंदू और मुसलमानों के बीच भयानक सांप्रदायिक दंगे हुए। जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री फारूक अब्दुल्ला 2009 में नेशनल कॉन्फ्रेंस के अध्यक्ष बनाए गए। 1450 में जिसके जलमार्ग का प्रयोग करके ही वास्को डिगामा ने भारत के जलमार्ग की खोज की थी, उस पुर्तगाल के नाविक बार्थोलोमियो डियास का जन्म हुआ। अठारह सौ छियानवे में भारत के प्रसिद्ध कन्नड़ कवि और साहित्यकार दत्तात्रेय रामचंद्र बेंद्रे का जन्म हुआ। 1911 में हिंदी कवि शमशेर बहादुर सिंह का जन्म हुआ। उन्नीस सौ उनचास में अंतरिक्ष में जाने वाले पहले भारतीय विंग कमांडर राकेश शर्मा का जन्म हुआ। उन्नीस सौ अड़तीस में प्रसिद्ध भारतीय संतूर वादक शिव कुमार शर्मा का जन्म हुआ। उन्नीस सौ अठहत्तर में भारतीय अभिनेता अश्मित पटेल का जन्म हुआ। उन्नीस सौ छब्बीस में प्रसिद्ध फिल्म निर्माता एवं निर्देशक शक्ति सामंत का जन्म हुआ। उन्नीस सौ उन्नीस में उत्तर प्रदेश के पूर्व राज्यपाल मर्री चेन्ना रेड्डी का जन्म हुआ। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में कार्य कर चुके आर एन माधोलकर का उन्नीस सौ इक्यासी में निधन हुआ। वायरल में आज हम बात करेंगे पीएम किसान ट्रैक्टर योजना के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे पीएम किसान ट्रैक्टर योजना के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि एक फर्जी वेबसाइट कृषि मंत्रालय के पीएम किसान ट्रैक्टर योजना के तहत किसानों को ट्रैक्टर सब्सिडी प्रदान करने का दावा कर रही है। पीआईबी ने अभी ट्वीट में आगे लिखा है कि वेबसाइट कपटपूर्ण है और इस पर भरोसा नहीं किया जाना चाहिए। एग्रीकल्चर इंडिया की ओर से ऐसी कोई योजना नहीं चलाई जा रही।
व्हाट्सएप ने एंड्रॉइड यूजर्स के लिए लाया एक नया फीचर। व्हाट्सएप में एक नया फीचर जोड़ा गया है। यह फीचर व्हाट्सएप चैनल के लिए है। व्हाट्सएप ने पोल को व्हाट्सएप चैनल में भी शेयर करने का ऑप्शन शुरू कर दिया है। इससे यूजर्स को अपने किसी भी सवाल पर ज्यादा वोट्स मिल पाएंगे। अभी तक यूजर्स पोल क्रिएट करने के बाद उसे एक एक अपने फ्रेंड या किसी ग्रुप में भेजते हैं, जहां उन्हें अपने सवाल पर ज्यादा वोटिंग नहीं मिल पाती है। लेकिन अब व्हाट्सएप चैनल पर पोल शेयर करने से यूजर्स को किसी भी पोल पर ज्यादा वोटिंग मिल सकती है। व्हाट्सएप के आने वाले सभी फीचर्स और तमाम खबरों पर नजर रखने वाली वेबसाइट डब्ल्यू ए बीटा इन्फो के मुताबिक इस फीचर को यूजर्स ने फिलहाल सिर्फ कुछ चुनिंदा बीटा यूजर्स के लिए पेश किया है। इस वेबसाइट ने बीटा यूजर्स को मिले इस नए फीचर का स्क्रीनशॉट भी शेयर किया है। मेटा ने व्हाट्सएप चैनल के लिए पोल का शेयर करने वाला इस नए फीचर को एंड्रॉइड बीटा दो दशमलव दो तीन दशमलव दो चार दशमलव एक दो अपडेट के लिए जारी किया है, जो कि फिलहाल एक टेस्टिंग मोड में है। कारोबारी सप्ताह के आखिरी दिन सेंसेक्स ने बनाया रिकॉर्ड। बीते दिन यानी कि शुक्रवार को कारोबारी सप्ताह के आखिरी दिन सेंसेक्स और निफ्टी दोनों के द्वारा अपने रिकॉर्ड तोड़ दिए गए। बता दें कि बीते दिन कारोबार के अंत में बीएसई सेंसेक्स आठ सौ सैंतालीस दशमलव दो सात अंक या एक दशमलव एक आठ प्रतिशत बढ़कर बहत्तर हजार पाँच सौ अड़सठ दशमलव चार पाँच अंक पर बंद हुआ। वहीं एनएसई का पचास शेयरों वाला इंडेक्स निफ्टी दो सौ साठ दशमलव आठ शून्य अंक या एक दशमलव दो शून्य प्रतिशत फीसदी की तेजी के साथ इक्कीस हजार आठ सौ चौरानवे दशमलव पाँच पाँच के स्तर पर बंद हुआ। बता दें कि कारोबार के दौरान बीएसई सेंसेक्स अब तक के उच्चतम स्तर बहत्तर हजार सात सौ बीस दशमलव नौ छह और एनएसई निफ्टी इक्कीस हजार नौ सौ अट्ठाईस दशमलव दो पाँच अंक के रिकॉर्ड ऊंचाई पर पहुंच गया था। मालूम हो कि बीते दिन सेंसेक्स के पांच सबसे ज्यादा चढ़ने वाले share Infosys, Tech Mahindra, HCL Tech, Wipro और टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज के शेयर शामिल है। वहीं सेंसेक्स के पांच सबसे ज्यादा गिरने वाले शेयर में Power Grid, Bajaj Finserv, UltraTech cement, Axis bank और बजाज फाइनेंस के शेयर शामिल रहे। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उसके जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, current affairs और भूगोल से रहेंगे। पूछेगा पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी महाराष्ट्र के नासिक जिले में किसका उद्घाटन करेंगे? ऑप्शन ए नासिक मेला 2024, ऑप्शन बी फिल्म उत्सव 2024, ऑप्शन सी राष्ट्रीय युवा उत्सव 2024, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी राष्ट्रीय युवा उत्सव 2024। अगला सवाल, हाल ही में भारत ने किस देश के साथ वाइब्रेंट गुजरात ग्लोबल शिखर सम्मेलन में चार समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शन ए संयुक्त अरब अमीरात, option B Saudi Arab, option C Singapore, option D Sri Lanka.
इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए संयुक्त अरब अमीरात। अगला सवाल, हाल ही में केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने किस राज्य में 4000 करोड़ रुपए की उनतीस राजमार्ग परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास किया है? Option A Punjab, option B Haryana, option C Uttar Pradesh, option D Delhi. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए पंजाब। अगला सवाल, हिंदी के प्रथम कवि सरहदपाद कहाँ के रहने वाले थे? Option A nalanda, option B Sarnath, option C Darbhanga, option D vaishali. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए nalanda. अगला सवाल, महान कला शिल्पी उपेंद्र महारथी की कर्मस्थली निम्न में से कहाँ रही है? Option A Assam, option B Uttar Pradesh, option C Maharashtra, option D Bihar. इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी बिहार। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है अनवर करीम खान, गुनर शर्मा, रंजीत मिश्रा, राजकिशोर महतो, अतीक खान, सिंटू कुमार, सदुल्लाह पलवी, मोहम्मद सकीर हुसैन, मुस्कान कुमारी, ऋषिकेश शाह, धनंजय कुमार, धीरज कुमार, अमरजीत कुमार, रामजीवन, मनोज रंजन। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, बिहार में अब तक हुए मुख्यमंत्रियों में आपके पसंदीदा मुख्यमंत्री कौन रहे हैं? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।